हेलो जी, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study on मन शिक्षा हब पे। तो एक वीडियो मैंने डाल दी थी पहले, ठीक है, general science की। आज हम करेंगे दूसरी वीडियो। देखो, मैंने उस पर किसी भी पेपर का टैग नहीं दिया, ना ही ग्रुप डी का दिया, ना ही ग्रुप सी का, क्योंकि साइंस है, किसी भी पेपर में आ सकती है। चाहे आप इंडिया का कोई भी एग्जाम दे रहे हो जिसमें साइंस आती है, तो ऐसी ही साइंस आपको देखने को मिलेगी। तो इस वजह से मैंने कोई भी वहाँ पे टैग नहीं दिया। तो ये मत सोचना कि हमारे एग्जाम के लिए ज़रूरी है या नहीं, ये सभी एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है। तो इस वजह से आप वीडियो को लास्ट तक देखा करें, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिल सके। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि पहला क्वेश्चन है मैक्सिमम डिस्टेंस, यानी कि लंबी दूरियों को मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है। लंबी इकाइयों को, लंबी दूरियों को मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है, किस यूनिट का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर क्या आएगा, पारसेक। वहीं आपसे ये पूछ लिया जाए कि खगोलीय पिंडों के, अब ये देखो इनसे भी क्या मापे जाते हैं, खगोलीय पिंड, पर पारसेक से क्या मापा जाता है, खगोलीय पिंड मापे जाते हैं। तो वहीं आपसे ये पूछ लिया जाए कि खगोलीय पिंडों के बीच की दूरी मापने की, के बीच की दूरी मापने की, बीच की दूरी मापने की एसआई यूनिट क्या है, मापने की एसआई यूनिट क्या है। तो खगोलीय पिंडों के बीच की दूरी मापने की एसआई यूनिट जो होती है वो होती है प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष, light year, standard international unit जो आप बोलते हो वो क्या होगी, लाइट ईयर होगी। क्या होगी, लाइट ईयर होगी। होप सो आप अच्छे से इस चीज को ध्यान रखेंगे। उसी तरीके से आपसे पूछा जाए कि जो शोर है, जो रात के समय ध्वनि की तीव्रता होती है, समय ध्वनि की तीव्रता ज्यादा क्यों हो जाती है, क्योंकि देखो रात के समय शोर, आप धीरे से बोलोगे तो भी सुनाई देगा, तो रात के समय ध्वनि की तीव्रता ज्यादा क्यों होती है, तो ये बताओगे आप ध्वनि के, ध्वनि के अपवर्तन के कारण, ध्वनि के अपवर्तन के कारण ऐसा होता है कि, और वो जो दूरी है वो तेज सुनाई देती है, दूर तक सुनाई देती है। ठीक है, समझ में आई इतनी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपना वो है कि पारा कितने डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है, पारा कितने डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है, पारा कितने डिग्री सेल्सियस पर फ्रीज हो जाता है। देखो आपको पता है कि पारा क्या है, एक धातु है, यानी पारा एक मेटल है। पारा क्या है, एक मेटल है।
एक ऐसी मेटल है जो किस फ़ेज़ में पाई जाती है? द्रव की अवस्था में, यानी ये पाई जाती है लिक्विड फ़ेज़ में पाई जाती है। और इसका सिंबल होता है एच जी, एटॉमिक नंबर होता है 80। उसी तरीके से आपसे ये पूछ लिया जाए कि बताइए कितने डिग्री सेल्सियस पर पारा जम जाता है, तो आप बताएँगे माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस पर यह जम जाता है। आपको पता है बैरोमीटर में भी पारा का प्रयोग किया जाता है और उसी तरीके से थर्मामीटर में भी किसका यूज करते हैं, पारा का यूज किया जाता है। थर्मामीटर में भी किसका, बैरोमीटर में भी किसका, पारा का यूज होता है। यहाँ पे अगर मैं आपसे एक नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लूं, क्या पूछ लूं, जैसे मैंने बोला कि पारा एकमात्र ऐसी धातु है जो द्रव की अवस्था में पाई जाती है, तो आपने क्या बोल दिया, आ, मतलब पारा होती है ना। उसी तरीके से मैं आपसे पूछ लूं कि ओनली एक ऐसी अधातु बताइए, एक ऐसी अधातु यानी नॉन मेटल, ऐसी अधातु यानी क्या बताएँगे आप, नॉन मेटल ऐसी जो किस फेज में पाई जाती है, द्रव की अवस्था में यानी लिक्विड फेज में पाई जाती है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। क्या हो जाएगा जी, ब्रोमीन, बी आर. ठीक है, ब्रोमीन जो है सिर्फ और सिर्फ एकमात्र ऐसी अधातु है जो किस फेज में पाई जाती है, लिक्विड फेज में पाई जाती है। उसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जल का आयतन कितने डिग्री सेल्सियस पर न्यूनतम यानी मिनिमम होता है। आयतन को इंग्लिश में आप बोलेंगे वॉल्यूम, यानी कितने डिग्री सेल्सियस पर जो वाटर है उसकी वॉल्यूम मिनिमम होती है, तो आप बताएँगे चार डिग्री सेल्सियस पर। इस कंसेप्ट को आप इस टाइप से देखिएगा। देखो डेंसिटी यानी घनत्व और एक होता है आयतन, ये एक दूसरे के होते हैं उल्टे। घनत्व किसी चीज का ज्यादा होता है तो आयतन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बोला कि जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, मैक्सिमम होता है, सबसे ज्यादा होता है। यानी अगर आप जीरो डिग्री सेल्सियस से शुरू करेंगे तो चार डिग्री सेल्सियस पर यह बढ़ेगा, फिर से ये कम होना शुरू हो जाएगा। यानी घनत्व जल का पहले बढ़ता है और फिर बाद में कम होता है। ये चीज ध्यान में रखना, एग्जाम में पूछी जाती है, है ना। और उसी टाइप से ये चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम हो गया, तो ये जो चार डिग्री सेल्सियस है यहाँ पे जल का आयतन जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, न्यूनतम। समझ में आई इतनी बात। बर्फ पानी पर क्यों तैरती है, क्योंकि बर्फ का घनत्व पानी के घनत्व से न्यूनतम होता है, मिनिमम होता है, कम होता है। ठीक है, इस वजह से बर्फ जो है वो पानी पर तैरती है। आप तैर के देख लेना, तैरेगी। आजकल गर्मी है, पानी में बर्फ भी डालते हैं तो पता लग ही जाता होगा।
यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि मछलियां जो होती हैं, मछलियां, मछली जल की रानी है वाली मछलियां, फिशेस, अब ठंडे प्रदेशों में बर्फ जम जाती है, तालाबों में बर्फ के जमने के बाद भी मछलियां जिंदा रहती हैं। उसका रीजन ये है कि मछलियां जो है, बर्फ जो जमती है वो ऊपर ऊपर जमती है और नीचे जो जल का लेवल होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर नॉर्मल रहता है। इसको जल का असामान्य प्रसार कहते हैं कि जल जो है वो चार डिग्री सेल्सियस पर नॉर्मल रहता है, क्योंकि चार डिग्री सेल्सियस तक जल का घनत्व बढ़ता है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे आप अबनॉर्मल बिहेवियर ऑफ वाटर, कि जल चार डिग्री सेल्सियस तक उसका डेंसिटी बढ़ेगी और उसके बाद में फिर से कम होनी शुरू हो जाएगी। इसको आप बोलोगे abnormal behaviour of water, NCERT का कंसेप्ट है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो कि मछलियां क्यों रहती है, क्योंकि जल का जो तालाब का जो पानी के नीचे का लेवल होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, नॉर्मल ही होता है। उसी टाइप से एक और क्वेश्चन बनता है कि सर्दियों के दिनों में प्लास्टिक से बनी पाइपें फट जाती हैं, उसका रीजन क्या है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर्दियों के दिनों में प्लास्टिक की जो पाइपें होती हैं वो फट जाती हैं, उसका रीजन यही होता है। देखो पहले उसमें क्या चल रहा था, ये पाइप है, इसमें क्या चल रहा है, किसका फ्लो है, वाटर का फ्लो है। लेकिन एकदम से ठंड बढ़ी तो ये वाटर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आइस में। किसमें कन्वर्ट होगा, आइस में। अब देखो जब ये वाटर था तो इसका क्या ज्यादा था, घनत्व ज्यादा था, समझ में आई है, इसको कम जगह चाहिए थी। लेकिन जब ये आइस में कन्वर्ट हुआ तो इसका घनत्व तो कम हो गया, क्या चीज बढ़ गई, वॉल्यूम बढ़ गई, क्योंकि जल का, आइस का घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है। घनत्व कम होता है तो क्या चीज ज्यादा होएगी, आयतन ज्यादा होएगी, वॉल्यूम ज्यादा होएगा। इस वजह से वॉल्यूम ज्यादा हो गया। वॉल्यूम जिस चीज की जितनी ज्यादा होती है वो चीज उतनी ही स्पेस लेती है, उतनी ही ज्यादा जगह घेरती है। इस वजह से ये बोला गया कि वॉल्यूम के बढ़ने से पाइपें जो है वो फट जाएंगी। समझ में आई है इतनी बात कि बर्फ के जब पानी बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन बढ़ जाता है, उसको ज्यादा जगह चाहिए, ज्यादा फैलाव होता है, तो इस वजह से पाइप्स क्या हो जाएंगी, फट जाएंगी। होप सो आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा कहां पर होती है? प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा कहां पर होती है? देखो प्रकाश की चाल जो होती है वो सबसे ज्यादा होती है निर्वात में। निर्वात यानी वैक्यूम। वैक्यूम एक ऐसा स्पेस जहां पे कोई भी माध्यम नहीं होता, कोई भी मीडियम नहीं होता, ना हवा का कोई दिक, आ, मतलब भी वहाँ पे सिरदर्दी है, ना ही किसी और चीज़ की, ठीक है, किसी भी चीज़ की डिस्टर्बेंस ना हो, तो वो क्या होती है, निर्वात होती है। तो निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है, तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। आपसे पूछा जाए कि प्रकाश की चाल का सबसे पहले पता किसने लगाया था, तो प्रकाश की चाल का सबसे पहले पता लगाया था रोमर नामक साइंटिस्ट ने। प्रकाश की चाल का सबसे पहले पता किस साइंटिस्ट ने लगाया था, तो आंसर क्या आएगा, रोमर ने प्रकाश की चाल का सबसे पहले पता लगाया था। किसने लगाया था, रोमर नामक साइंटिस्ट ने लगाया था। समझ गए इस बात को इतना, ठीक है। उसी टाइप से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश की को मापने की ऐसा यूनिट तो क्या होती है, प्रकाश वर्ष होती है। उसी तरीके से मैं आपसे ये पूछूं कि ध्वनि को मापने की ऐसा यूनिट क्या होती है, ध्वनि को मापने की ऐसा यूनिट क्या होती है, तो ध्वनि को मापने की जो ऐसा यूनिट होती है वो होती है डेसिबल। क्या होती है, डेसिबल। डेसिबल। ध्वनि को मापने की जो ऐसा यूनिट होती है वो होती है डेसिबल। क्या बताया मैंने, डेसिबल। होप सो आप इस चीज को अच्छे से ध्यान रखेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना वो है बिजली के हीटर तथा इस्त्री। बिजली के हीटर तथा इस्त्री, इस्त्री क्या होती है, प्रेस, आयरन जिसको आप बोलते हो, ठीक है। इसमें ये जो नीचे का इसका वो होता है जिसको आप क्या बोलते हो, इनकी जो रोड होती है वो किस चीज की बनी हुई होती है, वो बनी होती है नाइक्रोम की। किसकी बनी होती है, नाइक्रोम की। नाइक्रोम एक अलॉय होता है, एक मिश्र धातु होती है। क्या होती है, मिश्र धातु। तो आपसे ये पूछ लिया जाए कि नाइक्रोम किसकी मिश्र धातु है, तो आप क्या बताएंगे, निकेल प्लस में क्रोमियम की। निकेल प्लस में क्रोमियम की। किसकी है, निकेल प्लस में क्रोमियम की, ठीक है जी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपना, विद्युत मोटर जो है उसमें एनर्जी किस में चेंज होती है, यानी आपसे पेपर में पूछा जाए जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, इसको मैकेनिकल एनर्जी में कौन चेंज करता है, मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है, electrical energy to mechanical energy यानी यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है, तो आप क्या बताएंगे, विद्युत मोटर, इलेक्ट्रिक मोटर, मोटर, विद्युत मोटर, ठीक है, विद्युत मोटर। तो ये थी अपनी आज की वीडियो। एक वीडियो मैंने डाल दी पहले, आज ये सेकंड वीडियो है, ठीक है। तो होप सो आपको अच्छी लगेगी काफ़ी और आप शेयर भी करेंगे। Thank you so much.